सो, आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग क्रिएट करेंगे एक modern photo slideshow animation After Effects के अंदर जो दिखने में बहुत ही क्लीन एंड सिंपल है और इसे क्रिएट करना उतना ही आसान है। सो, आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत सारे टूल्स एंड टेक्निक्स सीखेंगे After Effects रिगार्डिंग। सो मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं Motion Dex और बिना किसी देर किए हुए चलिए After Effects को ओपन करते हैं और स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट, सो यहाँ पे हैं हम लोग After Effects के अंदर और स्टार्ट करते हैं एक न्यू कॉम्पोजिशन के साथ। तो जाते हैं कॉम्पोजिशन के अंदर, क्रिएट करते हैं एक नया कॉम्पोजिशन। ये जो कॉम्पोजिशन होने वाला है ये मेन कॉम्पोजिशन होने वाला है, तो हम लोग इसे बोलेंगे मेन कॉम्पोजिशन। साइज सेट करेंगे 1920 बाई 1080, फ्रेम रेट 60, ड्यूरेशन रखेंगे 5 सेकेंड का, बैकग्राउंड कलर ब्लैक, उसके बाद ओके प्रेस कर देंगे। अब हमें एक और कॉम्पोजिशन क्रिएट करना है, तो जाएंगे कॉम्पोजिशन के अंदर, क्रिएट करेंगे एक नया कॉम्पोजिशन। और ये जो कॉम्पोजिशन होने वाला है ये मीडिया कॉम्पोजिशन होने वाला है, जहाँ पे हम लोग इमेज और वीडियो को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। तो चलिए हम लोग इसे मीडिया कॉम्पोजिशन बोलते हैं। सारे सेटिंग को एज it is छोड़ देंगे, उसके बाद ओके प्रेस कर देंगे। उसके बाद हमें कोई भी इमेज और वीडियो को इंपोर्ट करना होगा, तो जाएंगे प्रोजेक्ट विंडो के अंदर और यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ से एक इमेज और वीडियो फाइल को सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ इस इमेज को जो कि मैंने unsplash.com से डाउनलोड किया है। आप कोई भी इमेज और वीडियो को सेलेक्ट करेंगे, फिर इंपोर्ट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमें इमेज और वीडियो को ड्रैग एंड ड्रॉप करना होगा मीडिया कॉम्पोजिशन के अंदर। फिर हमें इस इमेज को फिट करना होगा इस कॉम्पोजिशन के अकॉर्डिंग। तो हम लोग एस प्रेस करेंगे तो स्केल बाहर आ जाएगा। उसके बाद हमें इसके स्केल वैल्यू को रिड्यूस करना होगा और सेट करना होगा इस तरीके से। उसके बाद हम जाएंगे मेन कॉम्पोजिशन के अंदर, यहाँ पे मीडिया कॉम्पोजिशन को इंपोर्ट करेंगे मेन कॉम्पोजिशन के अंदर। अब हमें इस इमेज को एनिमेट करना है, तो जाएंगे सबसे अंत में और यहाँ पे एस प्रेस करेंगे तो स्केल बाहर आ जाएगा। तो क्लिक करेंगे इस स्टॉप वॉच बटन को और क्रिएट करेंगे एक की फ्रेम और जाएंगे सबसे पहला फ्रेम पे और यहाँ पे इंक्रीज करेंगे इस स्केल वैल्यू को। तो हम लोग सेट करेंगे 125% एट द बिगिनिंग और उसके बाद हमें एक स्मूथ जूम आउट एनिमेशन मिलेगा जो कि बहुत ही परफेक्ट है। अब हमें इस लेयर को क्लोज करना होगा और फिर हमें एक नॉइज़ क्रिएट करना होगा। तो जाएंगे लेयर्स के अंदर, क्रिएट करेंगे एक नया सॉलिड लेयर, इसे हम लोग नॉइज़ बोलेंगे, ओके प्रेस कर देंगे। इसके ऊपर हमें एक इफेक्ट अप्लाई करना होगा, तो जाएंगे इफेक्ट एंड प्रीसेट में। अगर आपके पास ये इफेक्ट एंड प्रीसेट या कोई भी विंडो यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो आप विंडो में जा कर के यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रैक्टल नॉइज़ सर्च करते हैं। सो ये रहा फ्रैक्टल नॉइज़ इफेक्ट। इस इफेक्ट को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इस सॉलिड लेयर के ऊपर और यहाँ पे कुछ बेसिक सेटिंग करेंगे। तो जाएंगे फ्रैक्टल टाइप पे और यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे डायनामिक, जाएंगे नॉइज़ टाइप पे और यहाँ पे सेट करेंगे ब्लॉक। और ये रहा कॉन्ट्रास्ट, तो हमें इसे रिड्यूस करना होगा, सेट करना होगा कॉन्ट्रास्ट वैल्यू को 60 और ब्राइटनेस वैल्यू को सेट करना होगा माइनस सिक्सटी।
परफेक्ट। उसके बाद हमें इसके ट्रांसफॉर्म को ओपन करना होगा और थोड़ा सा इसके स्केल को इंक्रीज़ करना होगा। तो हमें इसके स्केल वैल्यू को सेट करना होगा 400 के ऊपर। उसके बाद ये रहा कॉम्प्लेक्सिटी, तो हम कॉम्प्लेक्सिटी वैल्यू में हमें सेट करना होगा 1.2। परफेक्ट। अब हमें एनिमेट करना होगा इवेल्युएशन को ताकि इस तरह का इफ़ेक्ट हमें मिल पाए। तो उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे एक टाइम एक्सप्रेशन। सो ऑल्ट को होल्ड करेंगे कीबोर्ड के ऊपर और इस स्टॉप वॉच बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक्सप्रेशन बॉक्स ओपन हो जाएगा और इस एक्सप्रेशन बॉक्स में हम लोग एक टाइम एक्सप्रेशन को टाइप करेंगे जो कि है टाइम मल्टीप्लाई बाय 100। फिर हम इस नॉइज़ लेयर को क्लोज़ कर देंगे। अब हमें इस नॉइज़ को ब्लेंड करना होगा इमेज के साथ। क्लिक करना होगा टॉगल स्विचेज पे, तो यहाँ पे हमें ब्लेंडिंग मोड का ऑप्शन आएगा। उसके बाद हमें नॉइज़ लेयर का ब्लेंडिंग मोड सेट करना होगा ऐड के ऊपर ताकि हम लोग इस तरह का इफेक्ट देख पाएँ। परफेक्ट। अब हमें इन दोनों लेयर्स को प्री कंपोज करना होगा। सो राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से प्री कंपोज करेंगे। इसे हम लोग बोलेंगे इमेज। फिर इस वाले ऑप्शन को इनेबल करके ओके प्रेस कर देंगे। अब हमें इसका डुप्लीकेट क्रिएट करना होगा, तो ये रहा इमेज। कंट्रोल डी प्रेस करके इसका डुप्लीकेट क्रिएट करेंगे। ऊपर वाले लेयर को हाइड कर देंगे थोड़ी देर के लिए। सेलेक्ट करेंगे जो नीचे वाले लेयर को और इसके ऊपर हम इफेक्ट अप्लाई करेंगे टिंट, और टिंट इफेक्ट को अप्लाई करके इसको हम ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट कर देंगे। फिर हम इसके ऊपर डायरेक्शनल ब्लर इफेक्ट अप्लाई करेंगे, तो सर्च करेंगे डायरेक्शनल ब्लर। सो ये रहा डायरेक्शनल ब्लर। इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इस इमेज के ऊपर और यहाँ पे ब्लर लेंथ वैल्यू को इंक्रीज करेंगे, सेट करेंगे 50 और 60। अब ये परफेक्ट दिख रहा है। थोड़ा सा इसके स्केल को इंक्रीज करेंगे ताकि ये जो ब्लैक बॉर्डर है ये हाइड हो जाए। तो सेलेक्ट करेंगे बॉटम लेयर को, एस प्रेस करेंगे और यहाँ से स्केल वैल्यू को सेट करेंगे 103%। परफेक्ट। उसके बाद हमें एनिमेटेड मैट क्रिएट करना होगा, तो इस ऊपर वाले लेयर को ऑन कर देंगे फिलहाल इसके विजिबिलिटी को, और फिर हम लोग सेलेक्ट करेंगे राउंडेड रेक्टेंगल टूल यहाँ से और फील पे क्लिक करके इसे सेट करेंगे सॉलिड कलर। कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। स्ट्रोक पे क्लिक करके इसको हम ऑफ कर देंगे। फिर हमें एक रेक्टेंगुलर शेप क्रिएट करना होगा बिल्कुल इस तरीके से। अब हमें इस रेक्टेंगल को ओपन करना होगा, ओपन करना होगा रेक्टेंगल पाथ वन को, और ये रहा साइज। सो पहले हम विड्थ एंड हाइट को अनलिंक करेंगे और विड्थ में सेट करेंगे 260, हाइट में सेट करेंगे 850। परफेक्ट। यहाँ से राउंडनेस को इंक्रीज करना होगा, सेट करेंगे 30। उसके बाद हम इस शेप लेयर को क्लोज कर देंगे, सेलेक्ट करेंगे शेप लेयर वन को और इस एंकर पॉइंट को सेंटर में सेट करेंगे। सो ये बहुत ही आसान है। कंट्रोल को होल्ड करेंगे कीबोर्ड के ऊपर और स्पैन बिहाइंड टूल के ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो ये एंकर पॉइंट ऑटोमेटिकली सेंटर पे सेट हो जाएगा। सेलेक्ट करेंगे मूव टूल को और इस शेप को हम सेंटर में सेट करेंगे, तो जाएंगे अलाइन के अंदर और यहाँ पे अलाइन हॉरिजॉन्टली और अलाइन वर्टिकली पे क्लिक करके इसे सेंटर में सेट करेंगे।
अब हमें इसके मल्टीपल कॉपी को क्रिएट करना होगा तो सेलेक्ट करेंगे इस लेयर को, कंट्रोल डी प्रेस करके हमें इसे राइट साइड में मूव करना होगा, बिल्कुल इस तरीके से। फिर हमें इसका एक और कॉपी क्रिएट करना होगा तो सब सेलेक्ट करेंगे सेंटर वाले शेप को, कंट्रोल डी प्रेस करेंगे और इसे हम लोग लेफ्ट साइड में सेट करेंगे। परफेक्ट। अब हमें इस वाले का डुप्लीकेट क्रिएट करना होगा, कंट्रोल डी प्रेस करके। फिर हमें इस वाले शेप को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल डी प्रेस करके इसे राइट साइड में सेट करना है, बिल्कुल इस तरीके से। परफेक्ट। अब हमें इसको रैंडमली थोड़ा ऊपर नीचे करना है तो उसके लिए सेलेक्ट करेंगे शेप लेयर थर्ड को, मतलब इस वाले को, शिफ्ट को होल्ड करके प्रेस करेंगे अप एरो की एंड हम लोग इसको इस तरीके से सेट करेंगे। सेलेक्ट करेंगे शेप लेयर फोर को और इसे हम लोग नीचे सेट करेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। अब हमें इसको एनिमेट करना है तो जाएंगे वन सेकेंड के ऊपर और सेलेक्ट करेंगे सारे शेप लेयर्स को, पी प्रेस करेंगे तो पोजीशन बाहर आ जाएगा और यहाँ पे स्टॉप वॉच बटन पे क्लिक करके हम सारे पोजीशन को एनिमेट करेंगे एक साथ। उसके बाद हम जाएंगे थ्री एंड हाफ सेकेंड पे और यहाँ पे इस टाइमर बटन को इनेबल कर लेंगे ताकि ये वैल्यू को लॉक कर ले। उसके बाद एक सेकेंड आगे जाएंगे यहाँ पे और फिर हम इस शेप लेयर को ऊपर की ओर मूव कर देंगे शिफ्ट एंड अप एरो की को प्रेस करके। अब हम जाएंगे सबसे पहला फ्रेम पे, शिफ्ट को होल्ड करेंगे और डाउन एरो की को प्रेस करके हम इसे बाहर कर देंगे। परफेक्ट। उसके बाद हम लोग जाएंगे यहाँ पे जो कि इन दोनों की फ्रेम का सेंटर है और यहाँ पे थोड़ा सा इसके अंदर मूवमेंट करेंगे। सो सेलेक्ट करेंगे सारे लेयर्स को और शिफ्ट होल्ड करके डाउन एरो की प्रेस करेंगे और थोड़ा सा इसे नीचे की ओर मूव कर देंगे तो थोड़ा बीच में हलचल आ जाएगा। उसके बाद सारे की फ्रेम को सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से और एफ नाइन प्रेस कर देंगे तो ये इजी ईज हो जाएगा। जाएंगे ग्राफ एडिटर के अंदर और यहाँ पे इन सारे पॉइंट्स को हाईलाइट करेंगे इस तरीके से ड्रैग करके और सारे हैंडल को इस तरीके से लेफ़्ट साइड की ओर ड्रैग कर देंगे। हाईलाइट करेंगे इस वाले पॉइंट्स को और इसे हम लोग राइट साइड की ओर ड्रैग कर देंगे। अब हमें एक स्मूथ एनिमेशन मिलेगा बिल्कुल इस तरीके का। परफेक्ट। अब हमें सारे लेयर्स के बीच एक टाइम गैप क्रिएट करना है तो उसके लिए लेयर्स को क्लोज करेंगे और फर्स्ट वाले को एज इट इज़ रहने देंगे, सेकंड वाले को थोड़ा सा आगे की ओर मूव करेंगे, थर्ड वाले को थोड़ा और आगे, और इसी तरीके से हम सारे लेयर्स को सेट करेंगे। अब हम जब प्ले करेंगे तो हमें एक इस तरीके का एनिमेशन मिलेगा जो कि बहुत ही कूल दिख रहा है। अब सारे शेप लेयर्स को सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और इसे हम प्री कंपोज करेंगे और बोलेंगे स्लाइड्स।
इस वाले ऑप्शन को इनेबल करके ओके प्रेस कर देंगे। अब हमें इस स्लाइड्स को एक मैट के रूप में यूज़ करना है तो सेलेक्ट करेंगे इस टॉप इमेज लेयर को और यहाँ पे ट्रैक मैट के ऑप्शन में जा करके हम लोग इसके अल्फ़ा मैट स्लाइड्स को सेलेक्ट कर लेंगे। तब हमें इस तरीके का एक इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। उसके बाद image layer and slide layer को सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से प्री कंपोज पे क्लिक करके इसे हम लोग बोलेंगे कलर, क्योंकि ये कलर आउटपुट है। उसके बाद इस वाले ऑप्शन को इनेबल करके ओके प्रेस कर देंगे। अब हमें इसके ऊपर ड्रॉप शैडो इफेक्ट अप्लाई करना है तो जाएंगे इफेक्ट एंड प्रीसेट में, सर्च करेंगे ड्रॉप शैडो को। सो ये रहा ड्रॉप शैडो इफेक्ट। इसे हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके कलर के ऊपर अप्लाई कर देंगे और फिर कुछ सेटिंग करेंगे। तो यहाँ पे सॉफ्टनेस है, इसे हम सेट करेंगे 60 और ओपेसिटी को रिड्यूस करेंगे, सेट करेंगे 30%। अब हमें एक ड्रॉप शैडो देखने को मिलेगा इस शेप लेयर के ऊपर, जो कि बहुत ही परफेक्ट दिख रहा है। अब हमें इसके ऊपर स्ट्रोक अप्लाई करना है तो जाएंगे प्रोजेक्ट विंडो के अंदर, यहाँ पे स्लाइड्स को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी प्रेस करके इसे डुप्लीकेट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे स्लाइड्स टू के ऊपर, रीनेम करेंगे और बोलेंगे स्ट्रोक्स। अब इस स्ट्रोक्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे मेन कॉम्पोजिशन के अंदर इस तरीके से। अब हमें इसे ओपन करना होगा, सेलेक्ट करना होगा सारे शेप लेयर्स को, फील पे क्लिक करके इसे सेट करेंगे नन, स्ट्रोक्स पे क्लिक करके इसे सेट करेंगे सॉलिड कलर और स्ट्रोक थिकनेस में भी टू और थ्री पिक्सल हम लोग यहाँ से रख सकते हैं। इसके कलर को प्योर वाइट सेलेक्ट करना होगा। फिर हम लोग इन सारे लेयर्स को सेलेक्ट करेंगे, एस प्रेस करेंगे और यहाँ से स्केल को रिड्यूस करेंगे थोड़ा सा, तो हम लोग इसे सेट करेंगे 90% के ऊपर। फिर जाएंगे मेन कॉम्पोजिशन के अंदर। अब हमें इस स्ट्रोक्स को ब्लेंड करना है तो ये रहा ब्लेंडिंग मोड। यहाँ से जा कर के हम लोग ओवरले को सेलेक्ट करेंगे, फिर हमें इस तरह का एक आउटपुट देखने को मिलेगा। परफेक्ट। अब हमें इसके ऊपर एक टेक्स्ट ऐड करना है तो सेलेक्ट करेंगे टेक्स्ट टूल को, जाएंगे कैरेक्टर के अंदर और यहाँ से अपना फेवरेट FONT स्टाइल को सेलेक्ट करेंगे। सो इस केस में मैं जो यूज़ कर रहा हूँ वो है Brownhill Script। आप कोई भी FONT स्टाइल यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। क्लिक करेंगे यहाँ पे और टाइप करेंगे कुछ भी जो भी आप चाहते हैं। उसके बाद हम लोग कंट्रोल ए प्रेस करके इसे हाईलाइट करेंगे और यहाँ से वाइट कलर को सेलेक्ट करके इसे हम इंक्रीज करेंगे इसके स्केल को मे बी 260। अब हमें इस टेक्स्ट लेयर को यहाँ पे प्लेस करना होगा। उसके बाद हमें इस टेक्स्ट को एनिमेट करना है, तो इसे एनिमेट करना बहुत ही ईजी है। जाएंगे वन सेकेंड के ऊपर, इसको सेलेक्ट करेंगे, इस टेक्स्ट लेयर को पी प्रेस करेंगे तो पोजीशन बाहर आ जाएगा। यहाँ पे स्टॉप वॉच बटन को इनेबल करेंगे, जाएंगे सबसे पहला फ्रेम पे और इस टेक्स्ट लेयर को बाहर कर देंगे फ्रेम से।
Shift and down arrow key press करके फिर जाएंगे थ्री एंड हाफ सेकेंड पे, अगेन इस डायमंड बटन के ऊपर क्लिक करके एक और की फ्रेम ऐड कर देंगे ताकि इसका वैल्यू को लॉक कर ले। उसके बाद एक सेकेंड आगे जा करके इस टेक्स्ट को ऊपर की ओर मूव कर देंगे और फ्रेम से बाहर कर देंगे। अब सारे की फ्रेम को सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से, एफ नाइन प्रेस करके इसे इजी ईज कर देंगे, जाएंगे ग्राफ एडिटर के अंदर और यहाँ पे इस पॉइंट को हाईलाइट करके लेफ्ट साइड की ओर और इस वाले पॉइंट को हाईलाइट करके राइट साइड की ओर ड्रैग कर देंगे। अब इस ग्राफ एडिटर को क्लोज कर देंगे और फिर हमें इस तरीके का एक सुपर कूल एनिमेशन मिलेगा। अब हमें सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ करना है, इसके ऊपर ड्रॉप शैडो अप्लाई करना है। तो सेलेक्ट करेंगे टेक्स्ट लेयर को, जाएंगे इफेक्ट एंड प्रीसेट में और यहाँ पे ये रहा ड्रॉप शैडो, इसे हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके टेक्स्ट के ऊपर अप्लाई कर देंगे। और फिर हम सॉफ्टनेस को थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, मे बी एटी और सिक्सटी, और ओपेसिटी को भी थोड़ा रिड्यूस करेंगे, सेट करेंगे थर्टी परसेंट के ऊपर। अब ये बहुत ही परफेक्ट दिख रहा है। All right, now text layer को क्लोज कर देंगे और फिर हमें इसके मोशन ब्लर को इनेबल करना होगा। तो टॉगल स्विचेस पे क्लिक करके यहाँ से मोशन ब्लर बटन को इनेबल कर लेंगे सारे लेयर्स के लिए। अब ये रेंडर होने के लिए रेडी है। सो जाएंगे सबसे पहला फ्रेम पे, फुल स्क्रीन करेंगे और एक बार इसे देखेंगे। सो, ये था गाइज आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा हो। अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी नया सीखा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलता रहे। मेरा नाम है विकास, मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।